अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Maha Cooks में आपको खुश आमदीद। आज की जो हमारी रेसिपी है वो है sandwich, तकरीबन हर घर में बनने वाली और बच्चों की पसंदीदा। तो चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए चिकन बोनलेस। हमने ये मैरिनेट करके रखा हुआ था और हमने इसको फ्राई करके हल्के हल्के पीसेस में कर लिया है। ये तकरीबन एक कप के करीब। ये है प्याज तकरीबन एक अदद। हमने इसको भी छोटे छोटे पीसेस में कटिंग कर लिया है। अब हम ये भी इसमें शामिल करेंगे। जी व्यूअर्स, ये है बंद गोभी, तकरीबन हाफ फूल के करीब। हमने इसको भी बारीक बारीक स्लाइसेस में कटिंग कर लिया है। ये भी इसमें शामिल होंगे। हरी मिर्चें कटिंग की हुई हैं, तकरीबन सात से आठ अदद। आप हस्ब ज़रूरत भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी हम इसमें शामिल करेंगे। जी व्यूअर्स, ये है टमाटर तकरीबन दो अदद। ये भी हमने छोटे छोटे पीसीस में कटिंग कर लिया है। ये भी हम इस बैटर में शामिल करेंगे। ये है सॉल्ट हाफ टी स्पून के करीब, ये भी हम इसमें शामिल करेंगे। काली मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून के करीब, ये देखें, ये है हाफ टी स्पून। ये भी हम इसमें शामिल करेंगे और इनकी मिक्सिंग करेंगे। चूँकि चिकन हमारे पास पहले से ही मैरिनेट किया हुआ है और पका हुआ है, इसलिए अब हमें ये जो अशिया थी इसके लिए ही सॉल्ट और ब्लैक पेपर चाहिए। हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और अब हम इस स्टेज पे शामिल करेंगे मायोनीज़। ये है मायोनीज़ तकरीबन एक कप के करीब हमने भर के ली है। आप चाहें तो थोड़ी सी कम भी कर सकते हैं एज ए टेस्ट। अब ये भी हम इसमें शामिल करेंगे।
वीवर्स, ये मायोनीज़ घर की बनी हुई है। इंशाल्लाह किसी टाइम इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। जी वीवर्स, हमारा ये मिक्सचर sandwich के लिए रेडी हो चुका है। इसकी हम अच्छे से मिक्सिंग करेंगे और फिर हम sandwich बनाना शुरू करेंगे। जी वीवर्स, ये जो sandwich हैं ये घर के हर फ़र्द के लिए हैं। हर फ़र्द को बहुत पसंद आएंगे, ख़ास तौर पर बच्चों के लिए। बच्चे तो बहुत शौकीन होते हैं ऐसी चीज़ों के। आप उन्हें लंच बना कर दें, ब्रेकफास्ट बना कर दें, वो इंशाल्लाह बहुत खुश होंगे। जी वीवर्स, हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। अब हम sandwich बनाते हैं। जी वीवर्स, ये है हमारे पास ब्रेड। अब हम इसका ब्राउन पार्ट अलग करेंगे इस तरीके से। जी वीवर्स, हमने इसका ब्राउन पार्ट इस तरह से कटिंग कर लेना है। ये पीस हमारे लिए, हमारे sandwich के लिए बिल्कुल तैयार है। इसी तरह हमने तमाम स्लाइसेस के ब्राउन पार्ट को कट कर लेना है। जी वीवर्स, हमने इसका ब्राउन पार्ट अलग कर लिया है। हमने ये जो ब्राउन पार्ट अलग किया है इनको वेस्ट बिल्कुल नहीं करना, बल्कि इसे फ्रीज़र में स्टोर कर दें। ये हमारे किसी और डिश में ब्रेड क्रम्स के तौर पर इस्तेमाल होंगे। हमने एक स्लाइस लिया। अब हम इसके ऊपर sandwich का मिक्सचर रखेंगे। और चम्मच की मदद से इसको फैला देंगे। किनारों पर भी अच्छी तरह से इसका बैटर लगाएं।
और दूसरे पीस को इसके ऊपर रख के हल्का सा प्रेस करेंगे ऐसे। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है दरमियान से। ये देखें व्यूवर्स, हमारे sandwich तैयार हो चुके हैं। इसी तरह हम सारे पीसीस को तैयार कर लेंगे। जी व्यूवर्स, हमारे sandwich की फ़ाइनल लुक आ चुकी है। इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स ज़रूर दें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। दुआ है कि अल्लाह पाक आपके हाथों और खानों में बरकतें अता फ़रमाए। इंशाअल्लाह मिलते हैं अपनी आने वाली नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।